मित्रों, अगर इस होली पर आपको अपनी किस्मत बदलना है, अपने हाथों की लकीरें बदलना है और आपको मालामाल बनना है, तो आज का एक छोटा सा वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि आज मैं बताऊंगा होली की रात में एक काम करने से आपकी किस्मत किस तरीके से बदल जाएगी। मित्रों, वेदों के अनुसार, पुराणों के अनुसार और शास्त्रों के अनुसार आज मैं आपको होली का एक छोटा सा टोटका बताने वाला हूं जो आपकी किस्मत बदल कर आपके जीवन में खुशियां ला सकता है। आपको करना क्या है, होली की रात्रि आठ बजे अपने भगवान के मंदिर में बैठना है। जहाँ पर आपका भगवान का मंदिर है ना, वहाँ पर आपको बैठना है। एक लाल वस्त्र लेना है। उस लाल वस्त्र के अंदर आपको एक मुट्ठी ज्वार लेना है, एक मुट्ठी चावल के अक्सर लेना है और उसकी एक छोटी सी लाल पोटली बना लेना है। उस पोटली को हाथों में पकड़ना है और एक मंत्र का जाप करना है। ओम ह्रीं क्लीं माता महालक्ष्मी धन देही देही नमः स्वाहा। इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है। और जो अभिमंत्रित की हुई पोटली तैयार हुई है, जो आपके हाथों में है, उस पोटली को आपको करना क्या है, अपने घर के मंदिर में रख देना है चौबीस घंटों के लिए। उसके बाद अगले दिन आपको उस पोटली को ले जाकर दो जगह पे आप रख सकते हैं। या तो जहाँ पर आपकी तिजोरी है, जहाँ पर आप पैसा रखते हैं वहाँ पर रख दीजिए। अगर आप वहाँ नहीं रख सकते हैं तो जो आपका मुख्य दरवाज़ा है उस पर लटका दीजिए। माता लक्ष्मी हमेशा आपके घर में मौजूद रहेगी। जिस भी काम को आप करेंगे उसमें सफल होंगे। पैसा आपके घर के अंदर खींचा हुआ चला आएगा, खींचा हुआ चला आएगा। धन पैसों की कमी आपके घर के अंदर नहीं होगी।